आप देख रहे है धर्म शिक्षा आईए जानते है आज का राशीफल उसमा अरम होज होजा देख राशीफल में अजका आज की होज़ा रैने वाला है अज का पंचांगों और 20 जिस्टाट फार जाना है कि एक्मोर्तम गाया में जाना है तो डिस्क्रिप्शन में आज कर देख सिंप राशीफल गोविशा अर के निक्सपमे जाने है आज के संपून रासिपल के वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ते जोड़ करें साथ एक कमेंट बाक्स में जै माता दी जोड़ लिखें मित्रम आज का संपून रासिपल के हम चर्चा करें इससे पहले आईए एक नजर आज के गरहों के स्तिती पर जहुड रालते हैं नजर क्योंकि इसी पर पूरा रासिपल निर्भर करता है मेश आसीम चंदरमा आज छठे अस्थान में विराजित है जिसके प्रजब मेश आसी वालों को आज संतान के तरफ से थोड़े चिंता रह सकती है तो अपने संतान का ध्यान रखें आपके अधिनस्त क्रमचारी और नोकुनों का सहयोग आपको भरपूर मिलने वाला है हिम्मत और प्राक्राम आपका बना हुआ रहेगा बात करेंगे व्यापार और धन की तो आज करेंगे आपके लिए काफी उन्नती दायक रहने वाला है आपकी उन्नती हो सकती है आई के नई स्रोथ बनेंगे व्यापार में भी लाब होगा पैतिक संपती का लाब आपको मिल सकता है डूबा हुआ फ़सा हुआ कोई धन भी प्राप्त हो सकता है चोटे भाई बढ़नों से सहयोग ततना लाब आपको अज मिल सकता है विद्यार्थि की बात करेंगर तो विद्यार्थियों के लिए आज के इन मध्यम रहने वाला है विद्यार्थियों की एका गृता में कमी आ सकती है कैरियर में संघर्ष के योग बन रहे हैं लेकिन संघर्ष के पस्चात सफलता मिले की योग में बन रहे हैं स्वास्ति की बात करें स्वास्ति आपका अच्छा रहने वाला है फिर भी अपने स्वास्ति का ध्यान जोर रखें प्रेम समंध की बात करें तो प्रेम समंधों के लिए आज का दिन सामानने रहने वाला है आज किन चुकुंदर खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा नबट करने में विरिष्राशी की। इस्थाइं जिसके फ्रसों विष्राशी वालों के लिए आज का दिन अध्यात्मिक दृष्टी से बहुती बढ़िया रहने वाले हैं। तरा के भी योग बनेंगे कहीं आज महमान बनकर जाते हैं तो आपका स्वागत वहां बहुत अच्छे तरेके से किया जाएगा महमान नवाजी का पूरा आनंदा पुठा पाएंगे मित्रों तथा बड़े भाई बहनों के सहयोग से केरियर में सफलता मिल सकती है माता के स्वा सफलता की प्राप्ति आपको होगी जो विजार्थी परत्युक्ता परिक्षा की तैयारी कर रहे हैं उन्हें भी सफलता मिल सकती है स्वास्ति की बात के स्वास्ति के द्रिष्टी से आज के लिए आपके लिए सामानने रहने वाला है फिर भी अपने स्वास्ति का ध्यान ज बात केंगे मिथुन रासी की, मिथुन रासी में चंदरमा चौथे अस्थान में आज विराजित हैं, जिसके फ्रसुप मिथुन रासी वालों के लिए आज का दिन रुकेहवे कारी को फसेहवे कारी को बनाने वाले दिन हैं, जितने भी आपके रुकेहवे फसेहवे कारी हैं, उन सब को खत्म करने की कोशिस करें, आज उनको खत्म करने में सफलता की प्राप्ती भी होगी, मान सम्मान में ब्रती होगी, पिता का सही होगी प्राप्त होगा, आपकी कुंगली से आपके संतान को सफलता की प्राप्ती होगी और उनके कारे भी बनेंगे, साथ ही अपने करा तो बίलकूल भी ना करें व्यापार औधन की बात करें तो व्यापार में आज हानिव सकती आपको वेर्थ के और फिज calculated खर्चों से आपको बचना चाहिए विद्यार्थि की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज करें खर्ची ला रह सकता है तो आपको भी अपने फिज्वल खर्चों पर नियंतर रखना ही चाहिए स्वास्त की बात करें स्वास्त के दिश्टी से आज करें आपको मध्यम र सामानने से कम रहने वाला हैं जीवन साथी से वादवियाद हो सकते हैं तो आपको आज आपसी सामान जस्य से बना कर रखना होगा आज किन ब्राउन राइस यानी की पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरांग औरेंज किलर लकी नमर रहेगा छे बात करेंगे आप करकरासी की करकरासीम चंद्रमा तीसे स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुब आज का दिन आपके लिए काफी बढ़िया रहने वाल है आज आपकी कई परकार के इच्छाओं की पूर्ती हो सकती है अपने से बड़े माता पिता या बड़े भाई बनों की किरपा आपको प्राप्त होगी मान सम्मान भी मिलेगा पर्तिष्ठा में विर्धी होगी और भिज में सगे समंधियों में मित्रों में आपका मान समान बढ़ेगा आज के दिन कुल मिलाके आपके लिए सुब रहने वाला है बात करेंगे व्यापार और धनकी तो करकराशी वालों के लिए आज अचानक से धनलाब की योग बन रहें मकान और घर बनने की योग भी बन रहें व्यापारयों के लिए आजकें काफी लाबदाइक भी रहने वाला आपके लिए अच्छे संयोग भी बन रहे हैं अगर आजकें कुछ नया कारी आरम करेंगे तो उसमें सफलता प्राप्त हो सकती है लेकिन नया कारी आरम करने से पहले वीडियो के अंत में जो जानने आजका सुप समय क्या है सुप समय में ही नया कारी आरम करें ताकि आपको सफलता की प्राप्ती निश्ची तोर पर हो विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज के इन सामानने रहने वाला है अपने पढ़ाई पर ध्यान दें सफलता इसी से मिलेगी स्वास्त की बात करें स्वास्त के दिष्टी से आज के आपके लिए बढ़िया रहने वाला है आज आपका मन और सरीर दोनों स्वस्त रहेगा प्रेम समंध की बात करें तो प्रेम समंध की दिश्टी से आज कर दिन बढ़िया रहने वाला है रिस्तों में नई शुरवात हो सकती है आज के दूद या दूद से बनी वी चीज़े खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग महरून रंग लकी नमर रहेगा चार बात केंगे सिंग रासी की सिंग रासी मचंदमा दूसरे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप सिंगरासी वालों के लिए आज का दिन थोड़ा खर्ची ला रह सकता है धार्मिक कारियों पर और मांगलिक कारियों पर आपके खर्चे हो सकते हैं आपको आज कुछ अच्छे समाचार की प्राप्ती भी हो सकती है परसंता में आपकी व्यर्धी होगी दिन भर खुश रहेंगे आत्म सम्मान से भी आपका दिन भरा हुआ रहेगा जहां कहीं भी जाएंगे आपको मांग सम्मान की प्राप्ती भी होगी व्यापार और धन की बातकेद व्यापार करने वाली जातक आज थोरा सम्हल कर रहें अनावास्या खर्च आपके हो सकते हैं जिसका पूरा प्रभाव आपके व्यापार पर परेगा विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए भी आजकिन बढ़िया रहने वाला है मां सरुसति का अस्मान करें मेहनत करें सफलता की प्राप्ति आपको जरूर होगी स्वास्ति की बात के स्वास्तियाप का मध्यम रहने वाला है गैस से समंदित समस्याओं का सामना आपको करना पड़ सकता है तो अपने स्वास्ते का ध्यान रखें तले भुने और मसायदार खानों से दूर रहें प्रेम समंद की बात के दाम पत्ते जीवन में खुसियां बढ़ सकती है विवागा के लिए पस्ताओं आ सकते हैं नए समंद्धों की सुरुआत भी हो सकती है आज के नेमबू अपने खादे पतात में सामिल करेंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आजका सुब रंग गुलावी रंग लगी नमर एक रहने वाला है बात करेंगे कन्यारासी की कन्यारासीम चंद्रमा पर्थमस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप कन्यारासी वालों के लिए आजके न बहुती सकारात्मक रहने वाला है आजके न आप अपने प्राक्राम के बल पर और मेहनत के बल पर अपनी आय में बढ़ोतरी कर पाएंगे यात्रा के भी योग बन रहें आपके लिए और यात्रा आपकी सुप रहने वाली है व्यापार के लिए जीवन जीने के लिए आपको आज नए सहियोगी भी मिल सकते हैं व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार के लिए आज कीन बहुती बढ़िया रहने वाले हैं आज कीन आपके लिए अच्छे संयोग बन रहे हैं आज कीन कुछ नया कारी आरम करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी लेकिन नया कारी आरम करने से पहले वीडियो के अंत में जहूर जानले आज का सुप समय क्या है सुप समय में ही निया कारी आराम करें ताकि आपको सफलता की प्राप्ती निश्चित औरोप हो विध्यार्थी की बातकेट विध्यार्थियों के लिए आज कीन मद्यम रहने वाला है विद्यार्थियों को आज निंद्रा जादा आ सकती है तो अपने निंद्रा पे नियंतर रखें और अपना ध्यान अपने पढ़ाई पाई लगावें स्वास्त की बात करें स्वास्त के दिश्टि से आज किन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है फिर भी अपने स्वास्ते का ध्यान जोर रखे प्रेम समंध की बात करें प्रेम समंधों के लिए आज किन उत्तम रहने वाला है आज नए समंधों के सुरुआत हो सकती है आज किन दही खाएंगे ताप के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब्रंग लाल रंग लकी नमर पांच रहेगा बात करेंगे तुलारासी की तुलारासी में चंतरमा 12 यह इस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब तुलारासी वालों के लिए आज करीं उत्तम रहने वाले है तरतर के स्वाधिष्ट भोजन और मिठाईयां खाने की योग बन रहे हैं परिवार में तर्थरिष्टेदारों में आपसी सामंजस से भी बना रहेगा व्यापार और धन की बात केट बचट में विर्धी होगी व्यापार में लाब होगा बैंक बालेंस और बचत आपके आज भरती भी नज़रा रहे है आज आपके लिए वस्तर आभुसन और रतने कहईदने की योग भी बन रहे है विद्यार्थी की बात के तो विद्यार्थीों के लिए आज के नहीं मध्यम रहने वाला है लक्ष को प्रात करने के लिए आपको ज़्यादा मेहनत भी करना पर सकता है तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमे बिल्कुल न रखें स्वास्त की बात के स्वास्त की दिश्टी से आज की आपके लिए ठीक ठाक रहने वाला है किसी प्रकार की चिंता रह सकती है साथ ही और निंद्रा का सामना भी करना पर सकता है तो अपने स्वास्थे का ध्यान जोर रखें प्रेम समन्ध की बात करें प्रेम समन्धों की दिष्टी से आज की आपके लिए मद्यम रहने वाला है बात करेंगे विश्चिक रासी की विश्चिक रासी में चंद्रमा 11 हुए इस्थान में विराजित है जिसके फ्रसो विश्चिक रासी वालों के कैरियर के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है आज आपको परिवार जनों का पूरा साथ मिलेगा खास करके छोटे भाई बहनों से ओफिस में भी सहकरिमियों का सहयोग जो भी साथ में काम करते हैं ऐसे लोगों का सहयोग आपको प्राप्त होगा आज के लिए आपके लिए यातरा के योग बन रहे हैं और यातरा आपकी सुब रहने वाली है पिता का भरपूर सुयोग भी मिल सकता है बात केंगे व्यापार और धनकी तो विश्चिक्रासी के जुजा तक भौतिक सुक्सुधाओं की चीज़ें बेशते हैं जैसे एलक्ट्रोइस का कोई भी सामान, मुईल फोन, फिरिज कप्रे त्यादी उनके लिए आजके बढ़िया रहने वाला है उनके व्यापार में विर्धी होगी कहीं अगर आपके पैसे बकाया हैं तो वहाँ से पैसे जोर मांगें वहाँ से पैसे आपको आज मिल सकते हैं विद्यार्थि की बात के विद्यार्थियों के लिए आज के बढ़िया रहने वाला है, महनत का पूर अफल आपको जरूर मिलेगा, तो महनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल न रखें स्वास्त की बात के स्वास्त के दिश्टी से आज के आपके लिए बढ़िया रहने वाला है सुबह सुबह अंकुरी तना आज खाएं से आपका पेट साप रहेगा और आप स्वास्त भी रहेंगे प्रेम समंद की बात के प्रेम समंदों के लिए आज के बढ़िया रहने वाला है जीवन साथी के साथ कुछ खाली समय ब्यतीत करें समंद इससे आपके और व्यादा मधुर होंगे आज के बादाम खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरं नारंगी रंग लखी नमर एक रहने वाला है बात केएंगे धनुवासी की धनुवासीम चंदरभां आज दस्मिय स्थान में विराजित है जिसके प्लसब धनुवासी वालों के लिए आज के बढ़िया रहने वाला है परतिष्ठा में विर्धी होगी, जहां कहीं भी जाएंगे मान सम्मान की प्राप्ति होगी भविश्य केलिए आपको इस साकारत्मक योजन आज बना सकते हैं दूसरे सब्दों में कहें तो आज का बनायवा योजना आपको आने वाई दिनों में सफलता की प्राप्ति करा सकता है व्यापार और धन की बात के सभी प्रकार की भौतिक सुख स्विधाएं आपको मिलेंगी जैसे मकान भूमी बाहन माता के सुख में विर्धी होगी जो भी कारी आप अपने दैनिक जीवन में करते हैं उसमें आपकी रूची बनी रहेगी जिसके फ्लस रूप उस कारी में आपको सफलता भी मिलेगी आर्थिक दिष्ठी से आज किन आपके लिए बढ़िया रहने वाल है व्यापार में लाव होने की योग भी बन रहे है विद्यार्थि की बात के दिविद्यार्थियों के लिए आज किन बढ़िया रहने वाल है अपने लक्ष को साथने के लिए विसेस रननिती बनाएं इससे आपको फाइदा होगा स्वास्ता की बात का है स्वास्ता के दिश्टी से आज किन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है लेकिन आपकी मानसिक सांती ओइस्थिर रह सकती है किसी प्रकार के चिंता रह सकती है फ्रेम समंत की बात का आप से सामन ज़से बना के रखने का प्रयास करें आज की ब्राउन राईश यहीं की पकका चावल खाएंगे तक आप के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब र Sharm फाल सई रईग लखी नुमबर नौ रहने वाला है बात कहेंगे मकर रासी की मकर रासी में चेंदरमा नौवे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप मकर रासी वालों के लिए आजके इन बढ़िया रहने वाल है आध्यात में सुख मिलेगा आपको पूजा पार्थ में धार्मिक कारियों में आपका मन लगा रहेगा भगवान की क्रिपा भी आप पर बनेगी सरकारी ओफिस से समंदित कारी आपका सफल रहने वाल है व्यापार और धन की बात कहें धन प्राप्ति के नए उपसर आपको मिल सकते हैं व्यापार में भी लाब होगा और फिस में सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त होगा। विद्यार्थी की बात करेंद विद्यार्थियों के लिए आजकिन उत्तम रहने वाला है। मा सरसाती की किरपा आप पर बनी रहेगी। स्वास्त की बात का है स्वास्त के दिश्टी से आजके अपके लिए बढ़िया रहने वाला है लेकिन गैस से समंधित कुछ समस्या रह सकती है तो बाहर के खाने से बचें इससे आपका स्वास्त कराब हो सकता है प्रेम समंध की बात के प्रेम समंधों के लिए आजके ठीक ठा निखारा सकता है आज मिस्वास में बरहुतरी हो सकती है आज किने व्यक्तित पर विश्यस दोर पर ध्यान दें आज के अपने गुस्ये पर नियंतन रखें किसी से वाद व्याद में ना परें परोशियों तर्था छोटे भाई बानों से संबंध मधुर रखने का प्रयास करे घर से जब भी बाहर निकलें तो अपने वाँन को नियंतन में चलाए धीरे चलाए आज लराई जगरे के साथ साथ दुरघटना के योगपि बन रहें तो आपको थोड़ा समल कर रहना होगा आज के दिन जब भी घर से बाहर निकलें तो वीडियो के अन्त में बताएगे प्रेम समन्द की बात के हैं जीवन साथी से, सामन जैसे, बनाके रखने का प्रयास करें, जीवन साथी से, आज मनमुटाव होने की संभावना पन रही है, तो आपको ही अच्छे समद्ध मेना के रखने का प्रयास करना चाहिए, आज गिन दही काहेंगे, तब के लिए सुभर रहेगा, आज दिन भर में कुछ अच्छे समाचार की प्राप्ति आपको हो सकती है परिवारजनों और सगे समंधियों में आपस में प्रेम और सद्भाव बना रहेगा ओफिस में सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त होगा तथा सरकारी कारियों से आपको लाब भी मिलेगा आज किसी प्रेजन्स से अब आपकी मुलाकात हो सकती है व्यापार और धन की बातके तो आज पार्टनर्शिप के माध्यम से व्यापार में लाब हो सकता है सुसराल के प्रक्से से भी कुछ धन की प्राप्ति हो सकती है भूमी, प्रोपटी और मकान के सुख में विर्धी होगी आपके व्यक्तिकत सुख में विर्धी होगी आपकी आये में बढ़ोतरी होगी बचत भी आपके आज बरती वी नजर आ रही है विद्यार्थियों के लिए आज किन उत्तम रहने वाला है मैनत्त करें उसका पूरा फल आपको जरू मिलेगा स्वास्त की बात के तो आज आपका स्वास्त अच्छा रहने वाला है फिर भी अपने स्वास्त का ध्यान जरू रखें प्रेम समंध की बात के तो आज डामफत्तिय जीवन की खुशियां बढ़ सकती है जीवन साथी के सहीोग से आपके काम बन सकते हैं प्रेम समंद्धों के लिए आज के लिए अच्छा रहने वाला है आज के जौँ यद जौँ से बने वी चीज़ें खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा